हेलो एवरीवन, मैं सोनिया चहल, मैं आपका स्वागत करती हूं आपके अपने चैनल पर rajasthan adda247 पर, जहां आपको मिलते हैं हम 24/7 जैसे नाम बता रहा है। ठीक है, तो भाई आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक शानदार सा ऑफर, शानदार जानदार सा ऑफर, जिसके अंदर क्या है, आप लोगों को टेस्ट सीरीज दी जा रही है। कब से? जो कि आपकी निन्यानवे रुपए से शुरू हो रही है। बहुत सारी टेस्ट सीरीज है आपकी लैब असिस्टेंट के लिए, वीडियो के लिए, आपका पुलिस कांस्टेबल के लिए, तो इन सब की टेस्ट सीरीज आप ले सकते हो, जो कि मात्र नाइन्टी नाइन रुपीज से आपकी शुरू होती है और ख़त्म भी आपकी हो ही जाती है लगभग कम प्राइस में ही। ठीक है, तो उसके लिए अगर आप कोड लगाओगे वाई फोर फोर थ्री आर, तो उसके ऊपर भी आपको और ज़्यादा डिस्काउंट जो है मिल जाएगा, जो कि आपको यहाँ पे कोड गिवन है, हर स्लाइड के अंदर आपको कोड मिल जाएगा, आप वो कोड लगाओगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट जो है मिल जाएगा। तो आज का आपका पहला प्रश्न क्या है? तो भाई आज का आपका पहला प्रश्न है कि the red, orange and yellow colour of leaves are due to, यानी पत्तियों का लाल, नारंगी और पीले रंग किसके कारण होता है? पहला ऑप्शन है कैरोटीनॉइड, फिर सेकंड ऑप्शन है एल्डिहाइड, थर्ड ऑप्शन है टैनिन, फिर फोर्थ ऑप्शन है आपका लिग्निन। तो जल्दी बताओ मुझे किसकी वजह से आपका लाल, संतरी और आपका पीला रंग होता है। नमस्कार भाई, नमस्कार पंकज। और साथ ही साथ ही सेशन को देखते हुए आप क्या कर देंगे, इसको लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देंगे। राम राम, नमस्ते भाई, नमस्ते दीपक धाकड़। और कैसे चल रही है पेपरों की तैयारी भाई? जल्दी बताओ इसका आंसर क्या हो जाएगा। तो पहली बात तो ये, अगर मैं बात करूं कैरोटीनॉइड की, तो कैरोटीनॉइड आपके किसमें आते हैं, आपके क्रो, क्रोमेटोफोर्स होते हैं, यानी आपको क्लोरोफिल सुना है, क्रोमोफिल सुना है, क्लोरोफिल कह रही हूँ, क्या कह रही हूँ मैं, chromoplast, I am so sorry guys, chromoplast, आपके क्रोमोप्लास्ट होते हैं, वो क्रोमोप्लास्ट आपका रंग प्रदान करते हैं। उसी क्रोमोप्लास्ट का एक टाइप है आपका कैरोटीनॉइड, जिसके द्वारा आपका रंग जो है प्रदान किया जाता है। ठीक है, okay okay, thank you so much. समझ नहीं आया भाई दीपक धाकड़ जी, आपने क्या बोला? ओके, तो आपका ए वाला ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। इसी के साथ आपका अगला प्रश्न है, आपका अगला प्रश्न क्या है कि the ultimate source of energy in hydro electric power station is, यानी कि आपका जल विद्युत पावर स्टेशन के अंदर ऊर्जा का अंतिम स्रोत क्या होता है? अल्टीमेट, अंतिम स्रोत नहीं, आपका मेन सोर्स क्या होता है, मुख्य स्रोत क्या होता है? पहला कह रहा है सोलर एनर्जी यानी कि सौर ऊर्जा, फिर कह रहा है the potential energy of water यानी कि पानी की संभावित ऊर्जा, फिर कह रहा है काइनेटिक एनर्जी ऑफ वाटर यानी पानी की गतिज ऊर्जा, उसके बाद कह रहा है the electrochemical energy of water यानी कि पानी की विद्युत रासायनिक ऊर्जा। तो आपको ये पता है आपको ये पता है कि तब भी आप बात करते हो हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर स्टेशंस की, तो इसके अंदर क्या होता है, पानी, हाइड्रो पानी, डैम्स, याद आया कुछ? आपका पानी के द्वारा इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन किया जाता है। वो कैसे किया जाता है कि कहीं ऊंचाई के ऊपर पानी इकट्ठा कर दिया जाता है, फिर नीचे नीचे ऐसे टरबाइन फेंका जाता है, नीचे जाता है, बहाव होता है, नीचे टरबाइन होता है, वो घूमता है, आपकी इलेक्ट्रिसिटी बनती है। तो वो कौन सी होती है? तो वो आपका होता है भैया कौन सा होता है, बी वाला ऑप्शन होता है, पोटेंशियल एनर्जी ऑफ वाटर होती है। अब आप बोलोगे मैडम पोटेंशियल एनर्जी कैसे हो सकती है, तो बेटा समझो, इसने कहा स्रोत क्या है, स्रोत क्या है। आपको एक बात बताओ, तब डैम था, मान लो यहाँ पे इतनी ऊंचाई पे पानी था, यहाँ पे टरबाइन घूम रही है, यहाँ पे पानी है, ये पानी यहाँ पे तब बांध के रखा हुआ है, हमने ये हटाया नहीं है अभी तक, तो ये पोटेंशियल एनर्जी में है ना, इसके अंदर क्षमता है, क्षमता है कि अपने गतिज ऊर्जा में आके क्या कर देगा, इलेक्ट्रिसिटी प्रदान कर देगा टरबाइन को घुमा के। परंतु स्रोत तो मेन आपका पोटेंशियल एनर्जी ही होगा ना, पानी का क्या होगा, पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगा। तो आपका बी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। ओके, सी नहीं होगा, काइनेटिक, अरे काइनेटिक एनर्जी स्रोत थोड़ी है, पोटेंशियल एनर्जी स्रोत है आपका। यही तो मैं समझाना चाह रही थी आपको, यही तो समझा रही थी। ओके जरूर भाई जरूर, नमस्कार नमस्कार। काइनेटिक एनर्जी स्रोत नहीं है, पोटेंशियल एनर्जी स्रोत जो आपने ऊपर रखा हुआ है। अगर वहां पे पोटेंशियल एनर्जी ही नहीं होगी, ऊपर पानी ही नहीं रखोगे तो ऐसे थोड़े थोड़े पानी को बहाते रहो बहाते रहो, कहाँ पे काइनेटिक एनर्जी जाएगी आपकी, है ना। तो थोड़ा लॉजिकल भी सोचना है। अगला प्रश्न है कि we receive sunlight on earth surface, what type of light beam are these, यानी कि हम ना सूर्य से आपकी लाइट आती, किरणें आती हैं, वो कैसी होती हैं आपकी, किस प्रकार की होती हैं। पहला ऑप्शन है कि रैंडम, यादृच्छिक, या फिर पैरेलल, समांतर, या फिर कन्वर्जिंग, अभि अभिसरण, डाइवर्जिंग, विचलन। तो जल्दी बताओ कैसी होती हैं, जल्दी बताओ। ओके, तो भाई आपका यहाँ पे कैसी हो जाएगी, पैरेलल, समांतर आपका सही आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, समांतर जो है आपका सही आंसर हो जाएगा, बी हो जाएगा। ठीक है, अगली प्रश्न है कि which one of the following is meant for the ex situ conservation of various species, यानी निम्नलिखित में से कौन सी विभिन्न प्रजाति के बाह्य स्थान संरक्षण के लिए है। पहला आपका ऑप्शन आपको दिख रहा होगा स्पर्म बैंक के लिए, दूसरा आपका है ब्लड बैंक के लिए, तीसरा आपका जर्म प्लाज्म बैंक के लिए, फिर चौथा आपका हर्बेरियम के लिए। तो जल्दी बताओ कौन सा आंसर है भाई।
भाई बात ऐसी है, सेशन को लाइक कर दो और शेयर कर दो। मेरे को हो गई है हिचकी शुरू, अभी ऐसे मैं कैसे पढ़ाऊंगी? आपका कोई दोस्त बैठा होगा जिसको पहले शेयर किया होगा, वो सोच रहा होगा आज लिंक ही नहीं आया, तो शेयर करो, मेरी हिचकियां बंद करो, ठीक है। ओके, महादेव की लाडली ने कहा है इसका आंसर बी ब्लड बैंक। बेटा ब्लड बैंक और ब्लड स्पर्म बैंक ये तो इसके आंसर वैसे भी नहीं होंगे। एक्स ही तो मैं अब इन चीजों को नहीं रखते हैं, ये कोई आपका जीव थोड़ी है, ये कोई आपके जीवन का स्रोत थोड़ी है। नहीं, ऐसा थोड़ी कि स्पर्म को आ, कर लो और स्पर्म को फिर कभी भी अपने इन्वायरमेंट में छोड़ दो इंसान बन जाएगा, नहीं तो वहीं पे ब्लड बैंक को कि खून की बूंदें डाल दो आपके इंसान बन जाएगा। आपका इधर आपका ऑप्शन होता है जर्म प्लाज्मा बैंक, सही आंसर हो जाएगा। सी वाला ऑप्शन जो है आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। बोलो मैडम सी वाला आंसर कैसे करेक्ट हो सकता है? तो सी वाला आंसर ऐसे करेक्ट हो सकता है बेटा कि जर्म प्लाज्म बैंक के अंदर आपके बीज बीज या फिर स्पोर को आपका जमा करके रखा जाता है, तब भी आपकी अनुकूल परिस्थिति होती है तो वो जमा करके देख लेते हैं कि भाई आपके पैदा हो रहे हैं या नहीं हो रहे। परंतु जर्म प्लाज्म बैंक के अंदर आपके स्पीशीज के स्पोर और बीजों को संग्रहित किया जाता है ताकि आपकी स्पीशीज मेंटेन रहे, ठीक है। तो आपका सी वाला आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आप कई बार सोचोगे कि हर्बेरियम इसका आंसर होना चाहिए, तो हर्बेरियम में आपके क्या उगते हैं? प्लांट्स, और प्लांट्स एक स्पेसिफिक जगह पे उगते हैं। क्या आप सेब का हर्बेरियम अपने हरियाणा में बना लोगे, राजस्थान में बना लोगे? नहीं, हो ही नहीं सकता। तो आपका इसलिए हर्बेरियम एक्स सितु कंजर्वेशन में नहीं आता है। और एक्स सितु कंजर्वेशन क्या होती है आपकी, कि उसके हैबिटेट के बाहर, उसके निवास के बाहर उस चीज की क्या करना, उसका जीवन करना, ठीक है। अगला प्रश्न है कि which of the following determine the chemical properties of an element, यानी एक तत्व की रासायनिक रासायनिक गुणधर्मों को कौन बताता है? पहला है नंबर ऑफ आपका इलेक्ट्रॉन, फिर है आपका नंबर ऑफ आपका न्यूट्रॉन, फिर है आपका नंबर ऑफ आपका प्रोटॉन, फिर उपरोक्त सभी। तो जल्दी बताओ किससे आपकी गुणधर्म डिसाइड होते हैं रासायनिक वाले, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ मुझे। इसका answer all of the above हो जाएगा। भाई अगर रासायनिक की बात करें तो रासायनिक आपके जो है तीनों के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं। किसके ऊपर होते हैं? तीनों के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, ठीक है। Very good, okay, very good Ashi Rathore, very good. अगला प्रश्न है कि people consuming alcohol in heavy quantity generally die of. ये जो ज्यादा पैग शैग के चक्कर में एडिक्ट हो जाते हैं, आज एक पैग लिया, कल दो पैग लिए, फिर दो पैग लिए, फिर तीन पैग लिए, फिर एक बोतल गटक गए, फिर चार बोतल गटक गए, फिर ऊपर पहुंच गए, बोतल नीचे रह गई। तो वो क्यों हो जाता है ऐसा, क्यों मर जाते हैं, किसकी वजह से? पहला ऑप्शन कह रहा है कि लीवर और स्टमक कैंसर हो जाते हैं, यकृत और पेट का कैंसर हो जाता है। फिर कह रहे हैं कि आपकी जो दिल की मांसपेशियां हैं वो क्या हो जाती है, उनकी वजह से उनको हार्ट अटैक आ जाता है, ठीक है। फिर कह रहा है कि आपका ब्लड कैंसर हो जाता है, फिर कह रहा है आपको सिरोसिस हो जाता है। तो जल्दी बताओ इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, आंसर क्या हो जाएगा, कौन सी बीमारी हो जाएगी ऐसी?
जल्दी बताओ। ए सिरोसिस नहीं हो जाना चाहिए, आपका लंग कैंसर होता है, आप भूल रहे हो, आपका लीवर, लंग कह रही हूं मैं, स्टमक कैंसर नहीं होता है, लीवर कैंसर होता है। आपका कंज्यूमिंग ऑफ अल्कोहल की वजह से लीवर कैंसर हो सकता है, लीवर डैमेज होता है, साथ ही साथ ही लीवर के साथ ही आपकी सिरोसिस यानी डी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। परंतु दारू की वजह से, अल्कोहल की वजह से आपके स्टमक कैंसर कभी भी नहीं होता है, स्टमक कैंसर कभी भी नहीं होता है, इस चीज को ध्यान रखना है। तो आपका यहाँ पे आंसर डी हो जाएगा, जैसे कि आर के राज ने कहा है, ठीक है, ओके। हाँ, अगला प्रश्न है कि lens is made up of, lens बना है कैसे ग्लास से? पायरेक्स ग्लास से, फ्लिंट ग्लास से, चमक चकमक ग्लास से, या फिर आपका ऑर्डिनरी ग्लास से, साधारण ग्लास से, कोबाल्ट ग्लास से, कोबाल्ट ग्लास से। जल्दी बताओ इसका आंसर क्या हो जाएगा, फटाफट बताओ इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों। उत्तर बिल्कुल थारो सही है, राज थारो सही है। तो भाई यहाँ पे आपका सही आंसर फ्लिंट ग्लास हो जाएगा, चकमक कंच हो जाएगा, बी हो जाएगा आंसर सही। पायरेक्स नहीं होता है, पायरेक्स नहीं होता है, फ्लिंट होता है, फ्लिंट होता है, ठीक है। अरे आंसर ही बता दिया तो मैंने। चलो अगले प्रश्न पे आ जाते हैं। अगला प्रश्न क्या है आपका? अगला प्रश्न है कि nowadays yellow lamp are used in street light, कि आपके पीले क्या हो जाते हैं भाई, पीले लैंप का प्रयोग किया जाता है आपकी स्ट्रीट लाइट में, गलियों की लाइट में। तो आपका उसके अंदर कौन सी गैस भरी हुई होती है? सोडियम, नियोन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन। तो जल्दी बताओ बच्चों कि इनमें से कौन सी गैस आपकी पीली जो स्ट्रीट लाइट्स होती है उसमें यूज की जाती है। जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, हैविंग टेन सेकेंड्स। ओके, तो भाई आपकी कौन सी गैस इस्तेमाल होती है इसमें, मैं बता दूं इसको, सोडियम, सोडियम होती है, ए होती है। मेरे को लगा ही था कुछ बच्चे नियोन बोलेंगे, परंतु आपके वो येलो लैंप में इस्तेमाल नहीं होती है, आपकी सोडियम होती है, सोडियम होती है, ये होती है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है कि optical fibres are based on the phenomena of, optical fibre किस किस घटना के ऊपर आधारित होते हैं? पहला है इंटरफेरेंस, हस्तक्षेप, फिर आपका डिस्पर्जन फैलाव, फिर डिफ्रैक्शन विवर्तन, फिर आपका टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कुल आंतरिक परावर्तन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर क्या हो जाएगा? दीन दयाल पारिक, हाइड्रोजन, बिल्कुल न्यारा लेकर आया है, इतना न्यारा कौन लेकर आया करे हैं?
नियॉन में तो कंफ्यूज भी हो जाओ भाई। Very good, very good, nice nice nice, आपका डी वाला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। Very good Pankaj R K, okay Deepak Dhakad, Ravita, very good, Vinod ने भी सही आंसर किया है, वेरी गुड नाइस। ओके अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है which part become modified as the tusk of elephant. आपके जो दांती के बाहर सूंड के बड़े बड़े दांत होते हैं ना, वो कौन से दांत होते हैं, कौन से रूपांतरित दांत होते हैं आपके? Canine, premolar, incisor, molar, second incisor. जल्दी बताओ कौन सा हो जाएगा। बोलते हैं दांती के दांत खाने की और दिखाने की, और वो खाने के कौन से, दिखाने के कौन से, तो मुझे दिखाने वाले बता दो, बचे हुए सारे खाने के होंगे। कौन सा होता है भाई वो? तो आपका भाई सेकंड इंसीजर सही आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सेकंड इंसीजर यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, जो कि आपके क्या होते हैं, रूपांतरित होते हैं। ठीक है, इसी के साथ अगला प्रश्न आपका क्या है कि which one of the following mineral is found in monazite sand. आपकी मोनोजाइट सैंड के अंदर, रेत के अंदर कौन सा इनमें से मिनरल आपको मिलता है? पहला है पोटेशियम, फिर यूरेनियम, थोरियम, सोडियम। जल्दी बताओ इसका आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी बता बताओ इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा भाई। बी यूरेनियम। विनोद ने सी कहा है, दीनदयाल ने बी कहा है, किसी ने ए भी कह दिया। भाई आपका थोरियम होता है, नाम तो देख लो यहाँ पे लिखा हुआ है मोनोजाइट सैंड, मोनोजाइट रेत, तो सी होगा, थोरियम होगा। कहाँ चले गए दूसरों में? डी, ये नहीं आई आया आपका सी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे, थोरियम करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है, अगला प्रश्न है कि pH of human blood is कितना होता है? 7.2, 7.8, 6.6, 7.4। इसका आंसर बताओ जल्दी जल्दी मुझे। सी 6.6 नहीं बेटा, इसका आंसर सी नहीं होगा, 7.4 होगा, डी आंसर हो जाएगा, डी आंसर हो जाएगा आपका। हाँ सही कहा दीपक धाकड़ ने।
हम्म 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 वेरी गुड वेरी गुड। अगला प्रश्न है iodoform is used as an, iodoform का उपयोग एक के रूप में किसके रूप में किया जाता है? पहला है एंटीपायरेटिक जवारनाशक, फिर आपका एनाल्जेसिक आपका जो ठीक है एंटासेप्टिक यानी एंटासेप्टिक आपका एनेस्थेटिक यानी कि संवेदनाहारी। एनाल्जेसिक क्या होता है भाई आपका, ये भी बता दो साथ में ही। ओके जल्दी बताओ मुझे इसका आंसर क्या होगा। ए जवारनाशक नहीं होती है ये, एंटीसेप्टिक होती है, एंटीसेप्टिक होती है ये। A C will be your correct answer, C will be your correct answer, C will be your correct answer. Okay हाँ, अगला प्रश्न है white lung disease is a prevalent among workers of, की सफेद फेफड़ों की बीमारी निम्न में से किन श्रमों के अंदर प्रचलित है? पहला है पेपर इंडस्ट्री, कागज उद्योग वाले वर्करों में, सीमेंट इंडस्ट्री, सीमेंट उद्योग, कॉटन इंडस्ट्री, कपास उद्योग, पेस्टिसाइड इंडस्ट्री, कीटनाशक उद्योग। तो जल्दी बताओ कौन से उद्योगों में ये होती है? योगेश, दो से तीन होती है आपकी लैब असिस्टेंट की, अभी पुलिस कांस्टेबल की चल रही है आपकी। हम्म B will be your correct answer, very good Deepak Dhakad. हाँ, B will be your correct answer. Cement वाले वर्कर्स होते हैं वो क्या करते हैं, तब सीमेंट के लिए उनको माइंस वाइंस में वो चलाना पड़ता है इंस्ट्रूमेंट, जिसकी वजह से सीमेंट के टुकड़े हो जाए छोटे छोटे, तो उसकी वजह से उनके जो अंदर पार्टिकल्स होते हैं वो अंदर चले जाते हैं लंग्स में, जिसकी वजह से उनको लंग कैंसर भी हो जाता है कई बार, और व्हाइट लंग डिजीज भी हो जाती है। ठीक है, तो इसी के साथ अगला प्रश्न क्या है आपका, अगला प्रश्न देख लेते हैं कि shock absorber are usually made up of steel, कि आघात अवशोषक आमतौर पर स्टील के बने हुए होते हैं, क्यों? पहला ऑप्शन कह रहा है इज नॉट ब्रिटल, भंगुर नहीं होते हैं, या फिर इसलिए कि लोअर इलास्टिसिटी यानी कम प्रत्यास्था होती है, या फिर हायर इलास्टिसिटी उच्च प्रत्यास्था होती है, या फिर कोई डक्टाइल प्रॉपर्टी नहीं होती है, नमनीय संपत्ति नहीं होती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो एक बात बताओ, शॉक अब्जॉर्बर क्या होगा, यानी खिंच भी जाए फिर आपका वापस ऐसे भी हो जाए, यानी कि इलास्टिसिटी बहुत ज्यादा होनी चाहिए। तो आपका सी वाला आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो अगला प्रश्न आपका क्या है कि longest bone in human body is, पहला है अल्ना, ह्यूमरस, फीमर, टीबिया। तो आपको मैंने बहुत बार ये प्रश्न कराए हुए हैं, अगर आप लोगों को ये ध्यान है तो, कि भाई आपकी सबसे लंबी हड्डी कौन सी हो जाती है, फीमर हो जाती है। कौन सी हो जाती है, फीमर हो जाती है। इसी के साथ आपकी इस, इसके साथ ही इस हड्डी के साथ आपकी मसल मांसपेशी जुड़ी हुई होती है, जो कि वो भी सबसे बड़ी होती है, जिसका नाम होता है ग्लूट मैक्सिमा।
ग्लूट मैक्सिमा, ये जो आजकल लड़-, होता है ना कि ग्लूट्स बनाना, पीछे से आपका पिछवाड़ा गोल गोल बनाना, ग्लूट्स बोलते हैं उसको, वही वाली मांसपेशी होती है आपकी पिछवाड़े से लेके, मैं कहूँ आपके इधर आ, क्या बोल रही हूँ मैं, I am so sorry guys, आपके हिप्स, हिप्स से लेके आपके आ, इधर नी तक जो आपकी मसल होती है आपकी, वो कौन सी होती है? ग्लूट मैक्सिमा होती है। और उसकी हड्डी कौन सी होती है? फीमर होती है, ठीक है। वहीं पे अगर छोटी पूछ ली जाती तो कौन सी होती है आपकी? छोटी पूछ ली जाती तो आपकी यहाँ पे स्टेपस आ जाता, और वहीं पे स्टेपस की मसल सबसे छोटी होगी जिसका नाम क्या है? स्टेपेडियस है, स्टेपेडियस, ठीक है, ओके। इसने तो बड़ी पूछी है बेटा, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका, अगला प्रश्न है आपका कि अगर if all bullet could not be removed from the gun shot injury of a man it may cause poisoning by, यानी कि इसने ये कहा है यदि किसी व्यक्ति को बंदूक से ऐसे बंदूक से ऐसे गोली लग जाए तो अगर गोली बाहर ना निकल पाए आपके शरीर से तो आपकी क्या हो जाती है, वहां पे जहर बन सकता है। किसकी वजह से हो सकता है भाई आपका वो? मरकरी की वजह से, लीड की वजह से, आयरन की वजह से, आर्सेनिक की वजह से। तो जल्दी से आंसर बताओ मुझे, इसका आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी बताओ। दोपहर की राम राम भाई। तो भाई आपका यहाँ पे सीधा सीधा आंसर लेड हो जाएगा। क्या हो जाएगा? लेड हो जाएगा। और यही आपकी बंदूक की गोलियों में जो है इस्तेमाल की जाती है। कई बार क्या है कि दिलों पे वार तो लड़कियां भी कर देती है, परंतु आपका अगर शरीर को जख्म भी करना हो तो आपका लेड वहां पे इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो भाई आगे चलते हैं, इसी के साथ अगला प्रश्न आपका क्या है कि what happens to a person who receive the wrong type of blood, यानी आपको मान लो कोई एक ऐसा इंसान है जिसका ब्लड ग्रुप है ए है, अगर आप उसको ब्लड ग्रुप दे देते हो बी वाला तो क्या हो जाएगा? पहला आपका ऑप्शन है कि ऑल आर्टरीज कॉन्स्ट्रिक्ट, यानी सब धमनियां जो है आपकी संकुचित हो जाएंगी, या फिर ऑल आर्टरीज डायलेट, यानी आपकी धमनियां शिथिल हो जाएंगी, या फिर आरबीसी एग्लूटिनेट, क्या कह रही हूँ, एग्लूटिनेट, यानी कि आरबीसी आपकी जमा हो जाएंगी, एग्लूटिनेट हो जाएंगी, या फिर आपकी स्पीलिन या फिर लिम्फ नोड्स जो है आपकी डिस्टॉर्ट हो जाएंगी, यानी कि वो आपकी बिगड़ जाएंगी प्लीहा और लिम्फ। तो आपको ये पता है कि तब भी आप कैसे ब्लड ग्रुपिंग होगी तो आपका ब्लड वहीं पे जम जाता है, यानी कि एग्लूटिनेट कर जाता है। तो आपका सी वाला ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई, सही हो जाएगा, ठीक है। इसी के साथ अगला प्रश्न क्या है आपका कि silver halide are used in photographic plate because they are, यानी कि फोटोग्राफी प्लेट के अंदर सिल्वर हैलाइड का इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि वे, क्यों भाई? पहला ऑप्शन कह रहे हैं कि ऑक्सीडाइज्ड इन एयर, हवा में ऑक्सीकृत हो जाती है। बी ऑप्शन है सोल्यूबल इन हाइपोसोल्यूशन, यानी हाइपोसोल्यूशन में आपकी घुलनशील होती है।
या फिर रिड्यूस्ड बाय द लाइट की प्रकाश द्वारा कम हो जाती हैं, रिड्यूस हो जाती हैं, या फिर टोटली कलरलेस, पूरी तरह से रंगहीन होती हैं। तो जल्दी बताओ क्या होता है इसका सही आंसर। तो देखो यहाँ पे आपका क्या होता है भाई, आपका जो लाइट है, प्रकाश की क्या होती है, आपकी जो फोटोग्राफिक प्लेट्स होती हैं वो बहुत ही ज्यादा फोटो सेंसिटिव होती है। इसके अंदर होगा क्या कि सिल्वर हैलाइड से सिल्वर बन जाएगा, सिल्वर हैलाइड से सिल्वर बन जाएगा, इसलिए इसीलिए इनको इस्तेमाल किया जाता है। तो आपका सी वाला ऑप्शन जो है क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, सी सी सी। अगला प्रश्न है टेट्रा इथाइल लेड इज, क्या है भाई टेट्रा इथाइल लेड, टीएल जिसको बोलते हो, catalyst in burner fossil fuel, an oxidant या एक रिडक्टेंट या फिर एक एंटी किक कंपाउंड। यानी कि क्या कह रहा है भाई आपका ये, ये कह रहा है कि आपको या तो ईंधन जीवाश्म ईंधन जलाने के उत्प्रेरक, या फिर एंटीऑक्सीडेंट, एक एंटी रेगडेंट या फिर एक एंटीनोक यौगिक। जल्दी बताओ क्या होता है आपका ये, जल्दी बताओ इसका आंसर बताओ भैया, उत्तर दे दो मैंने इसका उत्तर। पलटी मार गए, कौन मार गए पलटी, बंदर हूं मैं। <coughs> बी ना ए ना बी ना सी, थारा उत्तर है डी। क्या है थारा उत्तर? डी। एंटीनोक में इस्तेमाल होया करे, किसमें? एंटीनोक कंपाउंड में, ठीक है। ग्लिसरॉल के लिए मैच करके आपका ग्लिसरॉल ऑयल में मिक्स करके इस्तेमाल होया करे, ठीक है। मेरे ख्याल से समझ में आ गई होगी। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ा पा, ठीक है। अगला प्रश्न क्या है, अगला प्रश्न क्या है, अगला प्रश्न है कि the material used in manufacture of lead pencil is, lead pencil कौन सा आपका इस्तेमाल किया जाता है लेड पेंसिल में भाई? पहला है ग्रेफाइट, लेड, कार्बन, मीका। जल्दी बताओ लेड पेंसिल के अंदर क्या इस्तेमाल किया जाता है? Okay Karan P, you are welcome, you are welcome.
ए। बात है ऐसी, पेंसिल चाहे किसी चीज की हो, चाहे वो सोने की, पर भीतर का तो ग्रेफाइट लिखेगा। कौन लिखेगा? ग्रेफाइट। तो उत्तर क्या होगा इसका भाई? ग्रेफाइट हो जाएगा इसका। ए उत्तर सही हो जाएगा, ए उत्तर के है सही हो जाएगा इसका। ठीक है, तो अगले प्रश्न पे चाल पड़ा फिर, तो चलो अगला प्रश्न है कि कौन सा जीव मोनेरा जगत में शामिल नहीं होता है? आपका एक किंगडम होता है मोनेरा, कौन सा? मोनेरा। तो आपका कहा है कि इस मोनेरा जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ आपके बैक्टीरिया आते हैं, सिर्फ और सिर्फ जीवाणु आते हैं, इन जीवाणु के अलावा कोई भी आपका जीव नहीं आता है। और दूसरी बात, ये सारे आपके प्रोकैरियोट होते हैं, इनके अलावा इस मोनेरा किंगडम के अलावा कोई ऐसा किंगडम भी नहीं है जो कि प्रोकैरियोट हो। मोनेरा ही ऐसा किंगडम है जो सिर्फ और सिर्फ बैक्टीरिया का है और सिर्फ और सिर्फ प्रोकैरियोट्स का है। ठीक है, तो कौन सा है भाई इसमें से जो आपका क्या है मोनेरा जगत में नहीं है, यानी ये तो यूकैरियोट है या फिर वो आपका क्या है बैक्टीरिया नहीं है। तो आपका पहला हुआ है ए वाला जीवाणु यानी बैक्टीरिया ही, फिर नील हरित शैवाल, फिर माइकोप्लाज्मा, फिर कवक। जल्दी बताओ इसका उत्तर क्या होगा भाई, जल्दी बताओ इसका उत्तर क्या होगा। हम्म तो देखो जीवाणु का तो अपना आप में ये नाम बैक्टीरिया हो है, ठीक से, तो या तो बात ठीक है, उत्तर तो सही हो जाओगा। बात आई नील हरित शैवाल की, तो नील हरित शैवाल जिसने ब्लू ग्रीन एल्गी भी कहा करें भाई, वो होया करे आपकी साइनोबैक्टीरिया, वो भी आपके मोनेरा जगत में धरा जाया करे, तो ये उत्तर भी आपका सही हो जाएगा। उसी की जगह पर आपकी माइकोप्लाज्मा की बात कर रहे हैं तो माइकोप्लाज्मा जिसने आप पीपीएलओ के नाम से भी जानो हो, एमएलओ के नाम से भी जानो हो, तो ये एमएलओ और पीपीएलओ क्यों होया अगर आपका प्लूरोनिमोनो लाइक ऑर्गेनिज्म या फिर मोलिक्यूल लाइक ऑर्गेनिज्म। सबसे छोटा आपका सेल हो है यू, ठीक है, पर बैक्टीरिया सबसे छोटा यू नहीं होता, ठीक है। सबसे छोटा क्यों है यू आपका सबसे छोटा सेल होता है, सबसे छोटा सेल होएगा परंतु सबसे छोटा बैक्टीरिया नहीं होता है। इसको आप जोकर ऑफ मोनेरा किंगडम के नाम से भी जानते हो भाई, किस नाम से जानो हो? मोनेरा किंगडम के जोकर के नाम से। क्यों? क्योंकि ये अमीबा की डाल बिहेव करा कर उल्टा पुल्टा ले जाएगा सारी आन, ठीक है। तो ये भी आपका बैक्टीरिया है, ये भी आपका बैक्टीरिया है। अगर बात करूं कवक की, फंगस की, तो ये आपकी मल्टी सेलुलर होया करे, यानी कि बहुकोशिकीय होया करे, और ये आपकी मोनेरा किंगडम में नहीं आती है। फंजाई का, कवक का अपना ही एक अलग जगत है, इसकी अपनी एक दुनिया है। तो इस उत्तर आपका सही हो जाएगा, ये उत्तर आपका सही हो जाएगा। ओके ओके, अगले प्रश्न पे चलते हैं भाई। अगला प्रश्न आपका क्या है कि the isotope used for the production of atomic energy, परमाणु ऊर्जा के उत्पादन के लिए कौन सा आइसोटोप आपका इस्तेमाल किया जाता है? पहला है यू थर्टी फाइव, फिर आपका यू टू थर्टी एट, फिर आपका यू टू थर्टी फोर, फिर आपका यू टू थर्टी सिक्स। जल्दी बताओ।
जल्दी बताओ। 238 नहीं होएगा बेटा, नहीं, 235 होता है आपका, यू थर्टी फाइव होता है। कौन सा होता है? यू थर्टी फाइव होएगा यहाँ पे, ठीक है। मेरे को कुछ भी नहीं हो रखा भैया, रॉयल पंजाबी कुड़ी, कुछ नहीं हो रखा, कभी कभार अपनी निकल जाती है। भाई दीपक, हम वो लैंग्वेज बोलेंगे जो आप जानो हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है लैंग्वेज की। चलो दूसरे अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है इसका, तो इसका उत्तर ये हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है कि भाई निम्नलिखित उड़ने वाले जीवों में से कौन सा पक्षी वर्ग में नहीं आता है? पहला है कौवा, चील, चमगादड़, तोता। कौन सा आपका बर्ड्स के अंदर इंक्लूड नहीं होता है? बर्ड्स में इंक्लूड नहीं होता है, पक्षियों में इस्तेमाल नहीं होता है। अब आपको पता है बर्ड्स, बर्ड्स के लिए एक अलग से किंगडम है एवियन करके। क्या करके? एवियन करके। तो एवियन संघ के अंदर आपका कौन सा इसमें जीव नहीं आता है, तो वो आपका क्या हो जाएगा भाई? जय श्री कृष्ण यंशिका, जय श्री कृष्ण। तो भाई आपका वो कौन सा हो जाएगा? की पल्ले पैंदी ने रॉयल पंजाबी कुड़ी, दस मैनू, मैं समझावां तेनू आराम नाल बैठ के, केड़ी लैंग्वेज समझ आनी है तेनू, ठीक है। तो हाँ सही बात है, चमगादड़ आपका सही हो जाएगा क्योंकि ये मैमल्स में इंक्लूड होता है। ये आपका किस में आता है? मैमल्स में होता है, स्तनधारियों में होता है। किस में आ जाता है? स्तनधारियों में हो जाता है, ठीक है, ठीक है भाई। हाँ चमगादड़ ने नाइट में दिखे, सही। अगला प्रश्न है कि the addition of gypsum to Portland cement help in, यानी सीमेंट के अंदर अगर आप जिप्सम मिला देते हो तो क्या मदद मिलती है कि increase the strength of cement, आपकी क्षमता बढ़ा देता है सीमेंट की, या फिर रैपिड सेटिंग ऑफ सीमेंट की आपकी सेटिंग बढ़ा देता है सीमेंट की तेजी से। अरे भैया वो वाली, ये दूसरे वाली सेटिंग नहीं है ना, ये आपकी फोन वाली सेटिंग, ये आपकी ना वॉच वाली सेटिंग, ना वो <clears throat> वाली सेटिंग, ठीक है। ये आपकी वैसी है कि इसको सेट कर देगा, मतलब कि आ, सेट कर देगा इन द सेंस अब तुम गलती सोचोगे सेटिंग वर्ड आते मेरे को लगा ही था, तो भी सेटिंग का था तो, तो उसको जमा देगा एक तरह से अच्छे तरीके से, ठीक है। अगला है आपका प्रिवेंटिंग रैपिड सेटिंग ऑफ आपका सीमेंट, यानी को जल्दी तरीके से जम, जमा देगा और जल्दी जमा देगा। फिर कह रहे reduction in the cost of cement, की उसकी बचत हो जाती है सीमेंट के पैसे, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा जल्दी बताओ। B, okay very good, rapid setting of cement, rapid setting of cement, ठीक है। तो अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि saliva help in digestion of, लार किसके पाचन में मदद करती है? पहला है वसा, फिर स्टार्च, फिर प्रोटीन, फिर विटामिन। आपको ये पता है आपका जो सलाइवा है, सलाइवा के अंदर है कौन सा एंजाइम होता है भाई? आपका टाइलिन एंजाइम होता है, यानी कि सलाइवरी एंजाइम आपका होता है, सलाइवरी अमाइलेज आपका होता है, जो क्या करता है कि आपकी तीस प्रतिशत तीस प्रतिशत स्टार्च को माल्टोज में बदल देता है। तीस प्रतिशत स्टार्च को किसमें बदल देता है? माल्टोज में बदल देता है। तो ये किस चीज का कर दिया इसने? किस चीज का कर दिया भाई? स्टार्च का कर दिया। बी ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। कौन से वाला? बी ऑप्शन जो आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो इसी के साथ अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न आपका क्या है? अगला प्रश्न है the world's only floating national park is situated in. Bharat का यानी विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान स्थित है कहाँ? मणिपुर में, कुआलालंपुर में, बिलासपुर में, दिसपुर में। जल्दी बताओ कहाँ पे वो आपका स्थापित है। आपको पता होगा कैबुल लमजाओ के नाम से ये आपका है। क्या है? कैबुल लमजाओ, कैबुल लमजाओ के नाम से आपका इसका है। और ये आपका कहाँ पे स्थित है भाई? आपका ये स्थित है असम में। और असम के कौन सी डिस्ट्रिक्ट में? बिशनपुर में। कहाँ पे आपका? बिशनपुर में। कौन से पुर में? बिशनपुर में, ठीक है। तो आपका यहाँ पे मणिपुर आंसर सही हो जाएगा। मणिपुर, असम कह रही हूँ, सॉरी मणिपुर, मणिपुर हो जाएगा, ठीक है। तो इसी के साथ अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न क्या हो जाएगा आपका कि BT seed is a association with, यानी बीटी बीज किसके साथ जुड़ा हुआ है? Rice, wheat, cotton, oil seed, तेल बीज। तो जल्दी बताओ किसके साथ होता है। तो आपने कई बार सुना होगा भाई बीटी कॉटन के बारे में, तो बीटी सीड के बारे में, तो जो आपकी जेनेटिकली मॉडिफाइड सीड होते हैं जिसमें बैसिलस थोरेंजिनस बीटी वाला बैक्टीरिया जो होता है आपका, उसमें क्या हो जाएगा, उसके जीन उसमें ट्रांसफर कर दिए जाते हैं, जिसकी वजह से क्राई प्रोटीन बनता है। इंसेक्ट के पेट में जाते ही वो खिचपिच हो जाता है, एल्कलाइन एल्कलीन मीडियम जाते ही वो आपका एक्टिवेट हो जाएगा, क्राई प्रोटीन बनेगा, मार देगा इंसेक्ट को। उसमें किसमें होता है आपका? कॉटन में होता है। किसमें होता है? कॉटन में होता है, सी में होता है। हाँ दीपक धाकड़ क्या बताना है बताओ, जल्दी बताओ क्या बताना है, बताओ बेटा।
अगला प्रश्न है आपका कि the noble gas used for treatment of cancer, यानी कैंसर के उपचार के लिए कौन सी नोबल गैस जो है आपकी उपयोग की जाती है। पहला आपका ऑप्शन है हीलियम, फिर आपका ऑप्शन है आर्गन, फिर आपका क्रिप्टॉन, फिर आपका रेडोन। तो जल्दी बताओ इसका क्या आंसर आपका सही हो जाएगा। ओके, तो आपको यहाँ पे रेडोन आंसर जो है इसका सही हो जाएगा। रेडोन आंसर जो क्या हो जाएगा भाई इधर सही हो जाएगा। इसी के साथ आज का आखिरी प्रश्न है कि the in coriander the useful part are, धनिये के अंदर उपयोगी आपके भाग कौन से होते हैं। पहला है रूट और लीव, जड़ और पत्ते, फिर रूट और फ्लावर, पत्ते और फूल, फिर लीव एंड ड्राइड फ्रूट, पत्ते और सूखे फल, फिर फ्लावर और ड्राइड फ्रूट यानी फूल और सूखे फल। तो जल्दी से मुझे आंसर करें, इसका आंसर क्या हो जाएगा। भाई पंजाब का तो बेरा नहीं, पर ते धरती पे भावने लगते कोन्या। रवि कुमार शर्मा, हम्म भाई ये तो मुझे टाइपिंग ही नहीं समझ आई तुम्हारी दीपक धाकड़, मेरे को तो बहुत कम कम समझ आ रही है, होबे ज्यादा तो समझ आ गई और कुछ मेरे को समझ आई नहीं। शुद्ध हिंदी के अंदर आप मुझे बता सके तो बताएं। यूरेनियम में कौन से क्या कौन से खनिज कोर, हिंदी में मुझे बता दे तो दीपक जी अच्छा होगा। कोई बात नहीं पूजा मीना जी, उम्मीद करते हैं आप बार बार आएंगे। ठीक है, इसका बताओ इसका क्या हो जाएगा। तो भाई इसका आपका क्या हो जाता है, पत्तियां और सूखे फ्रूट, ये आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो भाई आपके किसी को कुछ समझ आया हो तो दीपक धाकड़ ने क्या कहा है, मुझे थोड़ा कम समझ आता है, मुझे इतनी मारवाड़ी पढ़नी नहीं आती, इन्होंने क्या पूछा है तो मुझे जल्दी से बताओ क्या कहा है इन्होंने, जल्दी बताओ। ऐसे कैसे रहने दे भाई, होबे क्या होबे समझ ही नहीं आया मुझे तो।
रेनू, ऐसा कुछ नहीं है भाई। भाई आ, मैं बहुत देर से ट्राई कर रही हूँ आपके मैसेज पढ़ने की, पर मुझे तो बाय गॉड कुछ भी नहीं पल्ले पड़ा अभी तक। दीपक आप एक काम करें, मैं आपके बच्चा प्रश्न का उत्तर जो है जरूर दूंगी, आंसर जरूर करूंगी। आप ना, आपको पता है मेरा एक ग्रुप है, आप शायद हो भी, बायोलॉजी बाय सोनिया चहल करके देखोगे, ठीक है। और मैंने आप लोगों को कल कहा था कि या तो बायोलॉजी बाय सोनिया चहल कर लो, बायोलॉजी बाय सोनिया चहल कर लो, या फिर आपका साइंस बाय सोनिया चहल, मैंने आपका ग्रुप बना दिया है टेलीग्राम पे, इस नाम से भी मिलेगा, उधर भी मिल जाएगा आपको। तो उधर आप मैसेज कर दे, उधर मैं आपके ऑप्शन जो है आंसर जो जरूर दूंगी, या फिर जो वीडियो का कमेंट बॉक्स है उस कमेंट बॉक्स में आप अपना आंसर पूछ ले, क्वेश्चन पूछ ले, मैं उधर आंसर कर दूंगी। मुझे बाय गॉड नहीं समझ आया और हिंदी में स्पष्ट शब्दों में आप पूछिएगा, क्या पता उधर चले, उधर भी। आ, ओ, आ, आ, तो बात ऐसी है, आप इंग्लिश में कर दें, है ना, पर जैसा हो आप कर ले उस चीज़ को, मैं पूछ लूंगी। आप एक बार उसको मैसेज को, क्वेश्चन को पूछे तो टेलीग्राम पे या फिर कमेंट बॉक्स में उसका आंसर मैं ज़रूर दूंगी। मैं खुद पूछ लूंगी किसी से, मैं पूछ लूंगी, मैं अपने कलीग से पूछ लूंगी कि ये क्या पूछ रहा है बच्चा, ठीक है, आप टेंशन ना लो इस चीज़ को। तो साथ ही साथ आपको क्या करना है, आपको सेशन को लाइक करना है, शेयर करना है, वो तो चलो ठीक है। उससे पहले मैं फिर से बता रही हूँ कि आपको कोड लगाना है वाई फोर फोर थ्री आर, जिससे आपको टेस्ट सीरीज मिल रही है जो नाइन्टी नाइन रुपीज़ से शुरू हो रही है। उस पर आपको एक्स्ट्रा ऑफर डिस्काउंट भी जो आपको मिल जाएगा। वीडियो को लाइक करना है गाइज, इसको भूलना नहीं है, लाइक करना है, कमेंट करना है, शेयर करना है, और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। अभी के लिए जो है कि आ, ओके, अभी के लिए इतना ही, कल फिर मिलेंगे आपको इसी समय पर। अभी के लिए tata, good bye, okay, stay healthy, stay safe. Okay sir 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 आप सही।